दोस्तों, आज मैं कुछ ऐसा मैन्युफैक्चर दिखाने वाला हूँ जिसे देखकर आपके भी मुँह में पानी आ जाएँगे। तो दोस्तों, आपको पता है कि गर्मियों में लस्सी बहुत ज़्यादा बिकते हैं और बहुत ज़्यादा लोग मतलब इसको पसंद भी करते हैं, क्योंकि गर्मियों में ये ठंडा चीज़ होता है और शरीर के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो आइए आज हम इसको देखते हैं कि किस तरह से बनाया जाता है जो कि टेस्टी और अच्छा लगे। तो दोस्तों, सबसे पहले दूध को बॉयल करके उसको रात भर ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है, जिसके बाद उसके अंदर जो मलाई होते हैं वो अच्छे तरह से जम जाते हैं। फिर छाछ के अंदर उसको डालकर उसमें अपने मिठास के हिसाब से चीनी या शहद डाल लिया जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ चीनी भी डाला गया है और शहद भी डाला गया है, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा हो जाए। जो खट्टापन है वो मीठा के रूप में, खट्टा और मीठा के रूप में बदल जाए। फिर आप देख सकते हैं कि मिक्सचर मशीन जो होता है घुमाने वाला, कंटेनर में डालकर घुमाने से उसमें अच्छे तरीके से मतलब बॉइलिंग आ जाएगा अंदर। बॉइलिंग आने के बाद वो क्या होगा कि जो छाछ है उसमें अच्छे तरीके से घुल जाएँगे और जो गुथा गुथा के तरह था वो घुल कर एक गड्ढा के रूप में बन जाएँगे। मतलब पानी के जैसा ही रहेगा मगर वो थोड़ी गड्ढा हो जाएगा, पानी से ज़्यादा गड्ढा हो जाएगा। ज़्यादा गड्ढा होने के बाद उसमें अच्छा तरीके से मतलब जो भी है मिक्सचर तरीके से ये आप मिला सकते हैं। उसमें टेस्टी का मतलब जो है आप काजू डाल सकते हैं, किशमिश डाल सकते हैं, बादाम डाल सकते हैं, इलायची हो गया जिसे लौंग हो गया, आप मतलब टेस्टी बढ़ाने के लिए कुछ भी उसमें डाल सकते हैं। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं किस तरह से इसका मतलब रूप हो गया और कितना गाढ़ा हो गया। आप ग्लास में लेने के बाद आप देख सकते हैं किस तरह से इसका क्रीम जो है गड्ढा हो गया और दिखने में भी कितना खूबसूरत लग रहा है। तो एक ग्लास में भाई लोग भर लेता है। इसके बाद इसमें अभी और कुछ टेस्टी लाने के लिए मिलाएगा। तो आप इस पूरे video को ध्यान से देखते रहिए। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके बाद फ्लेन इसमें एक क्रीम आता है, आप देख सकते हैं ये जो मक्खन होता है ना, मक्खन जो कि अमूल बटर ये सब होता है, इसको ऊपर से डाल दिया जाता है। आपको देख रहे हैं कि ऊपर से डालने के बाद इसका लुक और चेंज हो गया। साथ में ऊपर से किशमिश भी डाल रहा है। किशमिश डालने के बाद इसमें और ज़्यादा मिठास बढ़ गया और किशमिश से टेस्टी भी बढ़ जाता है। तो आप गर्मियों के दिनों में इस तरह से लस्सी घर पे बना के पी सकते हैं, या अगर आपको घर पे बनाने की सुविधा नहीं है तो आप मार्केट से पीकर ज़रूर देखिएगा। आपको एक बार पीने के बाद ज़रूर अनुभव होगा कि हाँ, लस्सी का जो स्वाद है वो किस तरह से होता है। तो दोस्तों, ये रहा आज का video. आपको इस video कैसा लगा? तो अगर अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसा ही कुछ नेक्स्ट video में। जब तक लिए।